जब मैं लंच की तैयारी कर रही थी तब देखा एक भी टमाटर नहीं है और बिना टमाटर के कैसे सब्ज़ी बनाएँ। तो मैं झटपट निकली हूँ, यहाँ पे अंदर ही शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है तो उतना दूरी जाना है। वहाँ से टमाटर और देखते हैं कुछ फ्रूट्स भी अच्छा होगा तो वो भी ले लेंगे। और यहाँ पे ना बहुत सारे बंदर है। कुछ दिन पहले तो बंदर को पकड़े भी है कुछ, लेकिन अभी भी बहुत सारे बंदर है इधर उधर। तो हमें बैग लेके जाना पड़ता है, नहीं तो ये सारे पैकेट मतलब छीन के हाथ से ले जाता है, कभी-कभी अटैक भी करते हैं। तो वही बैग लेके हम चल रहे हैं। यहाँ पे ही सामने ही है शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, ये दिखाई दे रहा है। तो यहाँ तक ही हम जाएंगे। और शाम के टाइम ना यहाँ पे ढेर सारे आ, वो क्या बोले ठेले लगता है, ये जैसे जूस का, मोमोज, समोसा, मतलब शाम के टाइम में ये ये चाट स्ट्रीट बन जाता है इस जगह में। तो ये अभी अभी दुकान खुला है वेजिटेबल का, तो यहाँ से देखते हैं क्या मिलता है क्या नहीं। Welcome back to my new blogs. बहुत दिन बाद मैं ये बड़े वाले ब्लॉग बना रही हूँ। तो यहाँ पे आगे ये देखो दशहरी बड़ा बड़ा है, लेकिन हंड्रेड रुपीज़ का बता रहे थे। और ये टमाटर को तो सोने के भाव में मिल रहा है, तो ये ले लिया, लेके घर आ गया। आप बताओ आपको टमाटर का प्राइस, टमाटर हंड्रेड रुपीज़ किलो दे रहा है और आम भी हंड्रेड रुपीज़ किलो। तो आधा किलो ही टमाटर लिया है। तो ये आम को फ्रिज में रख देंगे और टमाटर भी जितना ज़रूरत होगा उतना ही लेंगे। और आज बनाएंगे थोड़ा सा, हाँ बच्चे ने बोल रहा था थोड़ा सा रिच खाना है, बहुत दिन पूरे गर्मी में एकदम हल्का लाइट खाना खाया, तो सबका पसंद है कि थोड़ा सा रिच खा खाए। उसके पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देती हूँ। पौधे में पानी डालने के टाइम मुझे याद आया कि आपको तो दिखाया नहीं, मैंने बहुत सारे पौधे खरीदे हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन। तो आ जाओ आप मेरे साथ, चलो। ये देखो वाइट कलर का गुड़हल है, ये मैंने सामने वाले नर्सरी से ही ख़रीदा है ये गुड़हल। और ये है मधुकामिनी यानी मुरैया का प्लांट, बहुत अच्छा खुशबू आता है, वाइट वाइट छोटा छोटा फ्लावर आता है। इसके पहले भी मैं इसके पहले भी मैं एक प्लांट ख़रीदा था, तो छोटा था लेकिन वो बचा नहीं सका। और ये दोनों के साथ ये मुझे फ्री मिला। ये तुलसी है रेड कलर में जो है, तो ये तीनों प्लांट हमने ख़रीदा। और ये है गंधराज का पौधा, ये मैंने ऑनलाइन से ख़रीदा है और काफ़ी अच्छा बड़ा प्लांट मुझे रिसीव हुआ है, ढाई से तीन फीट लंबा है।
और इसके साथ ही मैंने ये हरसिंगार का पौधा और एक स्पाइडर प्लांट लिया है। तो हरसिंगार का पौधा जितना बोला था उतना आया नहीं, छोटा ही है। और ये ऑनलाइन का जो आ, मतलब ख़रीदा है, इसमें मैं पहले इंडोर प्लांट्स कुछ ख़रीदा था, तो वो उसके कुछ प्लांट्स उनके पास नहीं थे, तो मेरा जो पैसा उनके पास रह गया था। तो करीब एक साल पहले की बात बोलूँ, वो मेरा उसके अकाउंट में ही रह गया था। तो मैंने सोचा कि ये देखते हैं ये मिलेगा या नहीं, तो उस पैसे दिए से और कुछ पैसे एक्स्ट्रा पड़ा तो उसको उससे ख़रीद लिया ये ऑनलाइन से। और चलो आज बताया ना, थोड़ा सा बच्चों को थोड़ा सा रिच खाना है, तो इसीलिए सारे कुछ काट लेते हैं। काटना क्या है, मसाले के लिए अदरक लहसुन और प्याज टमाटर हरी मिर्च यही काटना है, तो और बाकी कुछ नहीं। लेकिन आज थोड़ा सा रिच बनाएंगे, थोड़ा सा, क्योंकि बहुत दिन हल्का हल्का खा के ना मन उब गया है। तो बच्चे ने बोला मम्मी आज ऐसा खाना बनाओ कि आज वो थोड़ा सा रिच भी हो और मन भी खुश हो जाए, तो उसके खुशी तो के लिए तो सब कुछ करना बनता ही है। तो आज मैं बना रही हूँ ये paneer, paneer बना रही हूँ। तो चलो देख लेते हैं। पहले कढ़ाई में वाइट ऑयल थोड़ा सा जस्ट वन टीस्पून दे दिया, उसमें ये खड़े मसाले, खड़े गरम मसाले और जीरा धनिया सब साबुत। खड़े गरम मसाले में मैंने यहाँ पे दिया छोटी इलायची, लौंग और दालचीनी। और इसके बाद मैंने इसमें प्याज और टमाटर, हरी मिर्च ये सब दे के और थोड़ा सा नमक दे के ये भून लेंगे जब तक टमाटर ना सॉफ्ट हो जाए। और ऐसे अगर paneer बनाओ ना बहुत टेस्टी लगता है, बहुत मतलब रेस्टोरेंट में आप तो खाते ही हो एक, लेकिन एक बार इस तरीके का बना के आप देखिए कितना स्वादिष्ट लगता है। तो मैंने तो ऐसे ही बीच बीच में कभी-कभी बनाती हूँ। और इसमें हाँ एक बात बोलना भूल ही गया, टमाटर तो डालेंगे इसके साथ, और उसके साथ थोड़ा सा कागू सॉरी थोड़ा सा काजू एंड थोड़ा सा मगज मैंने यहाँ पे ऐड किया। तो उसके बाद आ, मैंने ये अच्छे से भून लेंगे जब तक टमाटर ना सॉफ्ट हो जाए। और ये सब्जी ना आप रोटी, नान, पराठे, आ, उसके बाद पुलाव, फ्राइड राइस सब के साथ आप खा सकते हो, बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने ये डालना ही भूल गया मगज़, तो बाद में याद आया अरे थोड़ा सा मगज़ भी डाल देते हैं, तो उसके बाद ही डाला। और इसके ठंडा करने के लिए रख देंगे और ठंडा करने के बाद उसे ना पीस लेंगे। और ये जित paneer लिया था मैंने दो पैकेट, करीब 400 ग्राम paneer है। तो 400 ग्राम paneer को मैंने यहाँ पे हल्दी और ये कश्मीरी मिर्च है, इसे इसी से ही फ्राई कर लेंगे।
ऐसे फ्राई करने से ना इसमें कलर बहुत अच्छा आता है paneer में। और ग्रेवी में जब paneer जाता है वाइट वाइट सा दिखाई देता है, वैसा नहीं दिखाई देता, ऐसा नहीं होता है, कलर अच्छा आता है। तो ये जितने भी मसाले भुने थे उसे आ, पेस्ट कर कर लेंगे। तो ऊपर से और कुछ मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, डालेंगे सिर्फ गरम मसाले थोड़ा सा डालेंगे। आप दो टेबल टेबल स्पून ऑयल गरम कर दिया और उसमें हल्दी मिर्ची, मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि मसाले में मैंने जो भुना था उसमें हरी मिर्च डाला था दो, वो तीखा था, तो इसीलिए मैं और यहाँ पे तीखा नहीं करूँगी। तो इसलिए मैंने सिर्फ कश्मीरी लाल मिर्ची दिया है। उसमें कलर बहुत अच्छा आता है, लेकिन देखने में जितना लाल रेड होता है उतना तीखा नहीं होता। तो ये सारे मसाले को मैं अच्छे से भून लूँगी। थोड़ा सा नमक और उसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा उसके बैलेंस करने के लिए डालूँगी थोड़ा सा चीनी। डाल के इसे मसाले को अच्छे से भून के और इसमें आप मटर और paneer मिला देंगे। मटर में पहले तो मटर देंगे, मटर अगर पक जाएगा अच्छे से उसके बाद ही paneer मिलाएंगे। दोस्तों प्लीज़ आप एक बार ऐसे बना के खाइए और मुझे बताइएगा ये कितना स्वादिष्ट बना है। मेरे घर में तो सब ऐसे अगर paneer बनाते हैं तो सब चट जाता है, मतलब एक टाइम में ही कम पड़ जाता है ये paneer की सब्ज़ी। इतना स्वादिष्ट लगता है, जितने भी बनाऊँ इनका कमी हो जाता है। तो लगभग हो गया। अब मसाले को अच्छे से भून लिया paneer मटर के साथ और इसमें पानी डाल दिया। मटर को होने देंगे और इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी भी डाल दिया। और ये होने के बाद मटर अच्छे से पक जाए उसके बाद हम अब डालेंगे paneer जो भून के रखा था, डाल के पाँच से सात मिनट के लिए इसको भी ढक देंगे और ऊपर से दे देंगे लास्ट में गरम मसाला थोड़ा सा और धनिया पत्ता छिड़क के हम सर्व करेंगे। इतना अच्छा बना था paneer, क्या बताऊँ दोस्तों। और साथ में बना था ये काजू और किशमिश डाल के पुलाव और साथ में इस तरह मटर paneer. बहुत ही लाजवाब और स्वादिष्ट बना था। सब तो बता, तारीफ़ तो बहुत कर रहे थे।